UBB NEWS में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं बी एस भाटी जी, मेंबर NDMC और बीएमसी के ये कदावर नेता भी हैं और आज हमने इनसे बात करी है। भाटी जी, अभी चंद दिनों पहले मैंने एक आपका इंटरव्यू किया था जिसमें जो है काउंसिल मीटिंग का वेट किया जा रहा था, कर्मचारी जो है सिरे से जो है काउंसिल मीटिंग का वेट किया जा रहा था। मुद्दे आपके समक्ष हैं। आपने कहा था कि डिटेल का मुद्दा है वो भी हम एक ड्राफ्ट बना है उसमें हम लेंगे, आरएमआर की समस्या है वो भी हम काउंसिल मीटिंग में उठाएंगे, टीएमआर और उसकी डेथ केसेस की करुणा मूलक के आधार की जो अ, समस्या है वो भी हम उठाएंगे। आज काउंसिल मीटिंग हुई है तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि काउंसिल मीटिंग में किन किन मुद्दों पर बात हुई।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ कि आप समय-समय पर जो हमारे परिषद में कर्मचारियों के हितों में काम करने वाले कर्मचारी संगठन हैं, उनके कार्यकर्ताओं से आप बार-बार रूबरू होते रहें, बातचीत करते रहते हो। और मुझे भी दो तीन बार आप बातचीत कर चुके हैं और आप मेरे से ये कर्मचारियों के हित में ये सोचते हुए कि भाई आप कर्मचारियों को ये बताएंगे जो मैं आपको चर्चा करूंगा, तो उसके लिए आप हमेशा लगे रहते हो, इसके लिए मैं आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
और सबसे पहले आपने सवाल किया था आरएमआर का, तो जो आरएमआर कर्मचारी है उसका मैं पहला आप मेरे पास में आए थे तो मैंने आपको विधिवत बताया था, पूर्ण जानकारी दी थी कि मैंने मेरी अध्यक्षता में जो कमेटी आहूत हुई उस कमेटी में हम चार सम्मानित सदस्य हैं।
जी।
उसमें एक उसमें मैं अध्यक्ष के नाते से और आदरणीय अब्दुल अंसारी जी और आदरणीय हमारी बहन अनीता आर्य और उसमें जो सुरेंद्र कमांडो जी हैं जो विधायक हैं, हम चार उसमें उस कमेटी में हैं। और उस कमेटी में हमने जो रिपोर्ट तैयार की वो रिपोर्ट मैंने परिषद में लग, रख, जो सबमिट कर दी थी। और उस रिपोर्ट को आज जो परिषद की बैठक हुई उसमें मैंने सिरे से उस पर चर्चा की परिषद के सामने और कुछ उसमें जो ड्राफ्ट तैयार किया गया उसमें जो छोटे मोटे त्रुटियां थीं उस पर मैंने पीठासीन अधिकारी और पूरे सदन के सामने रखा और उसमें ये तय किया पीठासीन अधिकारी ने कि भाई आप इसमें करेक्शन इस बैठक के बाद में जो भाटी साहब के करेक्शंस कुछ हैं, रिपोर्ट तो मेरी कंक्रीट एज it is लगी है लेकिन ड्राफ्ट में मुझ मुझे कुछ कमियां नज़र आई जिस पर जिसके आधार पर नोटिफिकेशन होगा, उस वो नोटिफिकेशन ही जाता है वहाँ पे। तो इसलिए मैंने जो मुझे कमियां खामियां नज़र आई मैंने उनके शुद्धिकरण के लिए परिषद के सामने रखा और परिषद ने सर्वसम्मति से उसमें ये निर्णय लिया कि भाटी साहब के साथ में बैठ के प्रशासन और इसमें जो त्रुटियाँ इनको करेक्ट करके और इसको जिस स्तर पर भी हो, मैंने तो यही कहा कि भाई आरएमआर को वहाँ भेजने की ज़रूरत नहीं। मैंने अपनी कंक्रीट रिपोर्ट में ये कंक्रीट लिखा है कि इसकी व्यवस्था परिषद के एक्ट में है कि इसको परिषद यहाँ पर ही कर सकती है, तो मैंने ये कहा है। लेकिन अगर परिषद के सम्मानित सदस्य ये चाहें कि हम इसको होम मिनिस्ट्री जाए और हमें भरोसा है गृह मंत्रालय में जाकर ये पारित हो जाएगा, पास हो जाएगा, तो मुझे उस पर कोई ऐतराज़ नहीं है।
जी।
लेकिन मैं अंतिम लाइन पर भी यही कहूँगा कि ये परिषद इसको कर सकती है, एक्ट में प्रोविज़न है, सचिव को, परिषद की सचिव और उसको अध्यक्ष महोदय को इसकी पावर है और हम परिषद में इसको पास कर रहे हैं।
जी।
तो मैंने उस पर ये कहा है और उसमें कंक्रीट रिपोर्ट गई है। किसी भी हमारे कर्मचारी को ये हताश होने की ज़रूरत नहीं है, आरएमआर कर्मचारी को, और जो उनकी चिंता करते हैं उनको भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और हम पर, हमारे परिषद के सदस्यों पर और परिषद पर उनको कोई भी शक करने की आवश्यकता नहीं है। और ऐसी रूमर और अफवाहें भी ना फैलाएं, क्योंकि शासन प्रशासन का काम शासन प्रशासन के तरीके से ही होता है। इसलिए मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, कंक्रीट रिपोर्ट लगाई है, वो रिपोर्ट रिपोर्ट लोगों ने एजेंडा में पढ़ी भी है जो लगी हुई है, हमने कोई उसमें कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। जो उसको पढ़ेगा वो हमें गलत नहीं पाएगा, वो सही पाएगा। इसलिए मैंने आरएमआर पर कंक्रीट रिपोर्ट लगाई है, उस पर चर्चा कर दी है। उस पर जो ड्राफ्ट में कोई त्रुटि है उसके शुद्धिकरण के लिए परिषद ने ये तय कर दिया है कि प्रशासन मेरे साथ में बैठ के उसका शुद्धिकरण करे और इस रिपोर्ट को आगे बढ़ाए। दूसरा आपने कहा है, दूसरा आपने कहा है करनामूलक आधार का।
डीटीएल का। जी, करना
करनामूलक आधार का इस आरएमआर से जुड़ा हुआ है। आरएमआर के जितने कर्मचारी होंगे, परमानेंट होंगे, इन्होंने 2516 दिखाए हैं। और मेरा ये मानना, मैंने उसको चैलेंज किया, मैंने उनकी तीन रिपोर्टें दिखाई हैं उनको कि भाई ये 2500 नहीं है, ज़्यादा हैं। तो उस पर भी वो मेरे साथ बैठेंगे तो मैं उनको बताऊंगा कितनी बनती हैं। लेकिन उसके बाद भी ये जब काम शुरू हो जाएगा, एक दिन में काम होने वाला नहीं है, पच्चीस पाँच हज़ार कार्यकर्ता कर्मचारी बहुत होते हैं। तो जब ये काम शुरू होगा तो हमने ये तय किया है प्रशासन से, मैंने लिखा है, उनसे बातचीत की है प्रशासन से, और मैंने अभी तालकटोरा में प्रशासन के दोनों जो निदेशक कार्मिक थे और वेलफेयर के निदेशक थे, उनको मैंने वहाँ पर बुलाया था और उनसे जो मैंने कर्मचारियों के इस तरीके के मसले थे जिनमें उनकी पदोन्नति हो, उसके बाद में उनकी खाली जगह भरी जाए, उसके बाद में उनके प्रमोशंस के बाद में जितनी रिक्तियाँ बनेंगी उन रिक्तियों का लाभ आरएमआर को मिले, इस पर भी मैंने चर्चा की। और जो लोग पदोन्नति की राह देख रहे हैं उनका भी मैंने वर्णन किया कि इसमें इतनी पोस्ट खाली है, इतनी जितनी मैंने बताई उनको मैंने प्रशासन से सत्यापन कराया और जितने दिन में उसको कर सकते हैं वो भी हमने उनसे प्रशासन से वहाँ पर यानी घोषित कराया कि भाई हम इतने दिन में कर देंगे, समय अवधि के एक निश्चित समय अवधि के अंदर उनको करेंगे। तो जितनी रिक्तियाँ अब हैं, पहले तो ये सौ परसेंट बढ़ेंगी, मेरे से वो चर्चा में आएँगे एक दो दिन में, और उसके बाद में जो रिक्त स्थान है उनको भरेंगे, लगभग पंद्रह सौ हज़ार के करीब रिक्तियाँ और बनेंगी, तो लगभग लगभग काम निमट जाएगा। जो बाकी बचेंगे उनको जैसे जैसे रिक्तियाँ होंगी हम उनको उन रिक्तियों को पूरा भरवाएंगे। तो ये हो गया करुणामूलक आधार का। करुणामूलक आधार का इससे इसलिए जुड़ा हुआ है कि जितने कर्मचारी यहाँ पर परमानेंट होंगे उसका पाँच परसेंट का लाभ उनको मिलेगा। लाभ मिलने के बाद में फिर प्रशासन हम देखेंगे उसको कि भाई जो बाकी बचेंगे उनको भी कोई ना कोई लाभ हम देंगे, आरएमआर करेंगे या कोई मस्टोल की व्यवस्था करेंगे उनकी, उसकी व्यवस्था भी की जाएगी। तो ये आरएमआर से करुणामूलक आधार जुड़ा हुआ है। उससे पहले अगर हम करेंगे तो क्योंकि इसमें ही उनके सेवा की शर्तें कितने ही ऐसे मामलात हैं जो उससे कहीं ना कहीं मैच खाते हैं, क्योंकि चतुर्थ श्रेणी का ये मामला है। एमटीएस की पोस्ट बन गई है केंद्र सरकार में। दूसरी बात, अभी मैंने कुछ कर्मचारियों को इस पे आपके चैनल पे बोलते हुए देखा है, तो मैं बिल्कुल उनका भ्रम भी दूर कर देता हूँ कि एमटीएस की पोस्ट तो बनी गई है, लेकिन मैंने फिर भी अपनी जो रिपोर्ट है उसमें ये कहा है कि पुरानी आरआर पर ही ये होना चाहिए। वो कई लोग ये कह रहे हैं इसमें, वो जब बोलते हैं तो उनको ये नहीं रहता ध्यान कि हम बोल क्या रहे हैं। अगर हम नई आरआर बाज बनाते हैं तो नई आरआर तो बनाएंगे एमटीएस के हिसाब से। मैंने अपनी रिपोर्ट में ये कहा कि पुरानी जो आरआर है, जो उनकी आरआर पुरानी पुरानी के आधार पर ही अभी इनको परमानेंट किया जाए। उसके बाद में जब अगला कोई इसके बाद में जे भाई आरएमआर के सारे कर्मचारी पक्के हो जाएं, उसके बाद में हमारे बाद में या उसके बाद में जो भी वो इसमें फेरबदल करें करें, लेकिन जब तक ये पूरा पैनल जब तक पक्का ना हो जाए तब तक इसमें कोई फेरबदल रद्दोबदल ना की जाए। ये मैंने अपने रिपोर्ट में लिखा है। कोई मैंने ऐसा काम, कोई ऐसा बिंदु नहीं छोड़ा जो रिपोर्ट में सबमिट नहीं किया। तो इस, इस पर चिंता करने की जरूरत नहीं है। आरएमआर और करुणामूलक आधार वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब आता है तीसरा मसला डीटीएल का। डीटीएल का जो मसला है उसका नोटिफिकेशन होम मिनिस्ट्री के द्वारा ही होता है। होम मिनिस्ट्री में सन 2007 में जो मेरे कई साथी यूनियन लीडर हैं जो उस विचार से संबंध भी रखते हैं, लेकिन मेरे वो साथी हैं सब कहीं ना कहीं किसी न किसी विचार के साथ काम करते हैं। उसका मुझे कोई ये नहीं है कि कोई मैं ये मानता हूँ भी गलत है, अपने अपने विचार हैं उनके, लेकिन मैं उनको याद दे रहा दूँ 2007 में जब कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस के द्वारा नामित यहाँ पर सम्मानित सदस्य थे, उन सम्मान सदस्य सम्मानित सदस्यों की जो प्रेजेंस में उपस्थिति में जो बैठक हुई थी, उस बैठक में 2007 में ये प्रस्ताव पास किया गया था कि हम डीटीएल को ख़त्म कर दें, और उसका प्रस्ताव गृह मंत्रालय को गया था 2007 की बैठक में। उसका मैंने इसमें वर्णन भी किया। वो 2007 का प्रस्ताव जाकर के और होते होते उसमें समय लगते लगते उसी का नोटिफिकेशन होकर के आज डीटीएल को हटाया गया है।
ये अप्रैल 2016 में ये हटाया वहाँ से। तो इसलिए आज हम जब से हम लोग आए हैं, हम इसके पीछे लगे हुए हैं और ये 31 जनवरी 2014 को आरएमआर हुए थे कर्मचारी और इतनी भारी संख्या में परिषद के इतिहास में कभी आरएमआर नहीं हुए। मैं 78 79 से मैं परिषद में हूँ, कभी नहीं हुए। कभी 180 होते थे, कभी 200, यानी 500 से ज़्यादा कभी नहीं हुए। भारी मात्रा में भी आरएमआर पहली बार 5000 की संख्या में हुआ है। तो इसलिए इसलिए थोड़ा जब ज़्यादा होते हैं तो थोड़ी ये प्रॉब्लम भी, दिक्कत भी आती है। तो इसलिए जो डीटीएल का जो वो है, हमने डीटीएल की भी कंक्रीट रिपोर्ट मैंने दी है। मैंने अगले दिन नेक्स्ट डे, क्योंकि उस दिन मेरी तबीयत ख़राब थी, मैंने कुछ इनको बना के दिया था। मैंने कहा था मेरा पीए भी नहीं आया है, मेरी तबीयत ख़राब है, तो ये मेरे से ले गए थे ये प्रशासन वाले। तो मैंने कहा था मैं कल इसमें करेक्शन करके कुछ और आपको दे दूंगा। मैंने वो दोनों करेक्शन करके अगली वाली रिपोर्ट में इनको चेयरमैन साहब को, डायरेक्टर पर्सनल को दे दी थी। लेकिन बाद में ये हुआ कि भाई आप कुछ ना कुछ जो ड्राफ्ट इन्होंने बनाया, वो ड्राफ्ट में उसमें आरएमआर के में भी ड्राफ्ट उन्होंने प्रशासन रिपोर्ट हमारी सबमिट है, लेकिन ड्राफ्ट में थोड़ी बहुत त्रुटियां हैं, उसमें भी इसमें भी। तो उसको भी मैंने परिषद के सामने रखा और मैंने जो अपनी सबमिशन जो मेरा बच गया था वो सबमिशन पर भी चर्चा की। तो उसमें भी यही तय हुआ कि चेयरमैन ने भी, अध्यक्ष महोदय भी महोदय ने भी मान लिया, पीठासीन अधिकारी ने भी माना और सदस्यों ने भी उसको मान लिया सर्वसम्मति से कि भाई इसमें जो करेक्शन है परिषद बैठ करके, प्रशासन बैठ करके भाटी के साथ में उन त्रुटियों को ठीक कर ले और इसकी रिपोर्ट गृह मंत्रालय को भेज दी जाए। तो तीनों पे ये चर्चा हुई है। अब मैं उसको बाहर आके मेरे साथियों ने मेरे से पूछा भी, कई ने जो यूनियन के पदाधिकारी हैं कई मिले, मैंने उनको बताया कि भाई उसमें परिषद में मेरी जो रिपोर्ट है थी उन पर चर्चा हो चुकी है और बाकी उसमें कुछ त्रुटियां थी, उसको परिषद ने ये निर्णय कर दिया उसमें कि वो मेरे साथ में बैठ के प्रशासन उसका शुद्धिकरण करेगा। तो मैंने ये तय करा लिया, तो अब कोई दिक्कत नहीं ना, अब उनको मानना पड़ेगा वो। तो इसलिए वो भी तय हो गया है। और अब एक बचता है, एक प्रस्ताव आया था जॉइंट डायरेक्टर का। जब से परिषद के 25-30 साल से परिषद में जॉइंट डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और डायरेक्टर का एक अनुपात उन्होंने रख रखा था और उसमें ये था कि भाई पीएसयू यानी जो अंडरटेकिंग बॉडी है ये एनटीपीसी, एनएचपीसी वगैरह, ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार तीनों से ये तीनों कैटेगरियों के अधिकारी लिए जाएंगे। और अनुपात भी उसमें तीन सात का था, या कि अगर ग्यारह वो थे तो आठ वो थे, तो इस तरीके का अनुपात था, यानी डिपार्टमेंट के एक हिस्सा और उनके दो हिस्से से भी ज़्यादा।
तो मैंने इस पिछली बैठक में, एक बैठक में लाए थे, मैंने ये करके उसको डेफर कराया था कि इसमें डिपार्टमेंट के उनके कर्म, कर्मचारी अधिकारियों के साथ में न्याय नहीं है, इसलिए मैं इसको डेफर कराता हूँ और मैं इसका विरोध करता हूँ। मेरे विरोध के बाद में वो वापस आया, वो फिर मेरी कमेटी में आया और मैंने ये तय कराया है, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि भाई आज डिपार्टमेंट का कोई भी अधिकारी जॉइंट डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर का इंटाइटलमेंट नहीं है, ठीक है नहीं, वो सेवा की शर्तों को पूरा नहीं करता, उनकी प्रमोशन समय पर, यानी उसमें जो छः साल की अवधि है और ये इनके दो दो तीन तीन साल हुए। तो मैंने उसमें मेंशन कराया अपनी कमेटी में कि वो जो जॉइंट डायरेक्टर हैं डिपार्टमेंट और विभागीय, उनको वन टाइम रिलैक्सेशन दे के उनकी जो उनका जो अनुभव है उसमें छूट दी जाए और उसमें कोटा फिक्स किया जाए। तो हमारे डिपार्टमेंट के लोगों को, और ये भी लिखा जाए कि जब डिपार्टमेंट में नहीं होंगे तब हम बाहर चलेंगे। तो मैंने उसमें काफ़ी चेंजिंग कराई है और चेंजिंग करा करके वो मैंने रिपोर्ट सबमिट की है। और अब उसमें पहले विभागीय कर्मचारी जो अधिकारी हैं हमारे, यानी कि जो सुप्रिटेंडेंट है, उनमें से जो डिप्टी डायरेक्टर जॉइंट डायरेक्टर बनना है वो बनेंगे वन टाइम रिलैक्सेशन पर। आज वो सबमिट भी हुआ उसमें और हमने उस पर भी चर्चा कर दी। तो इस तरीके से जो भी कर्मचारी अधिकारी से संबंधित जो भी विषय आए उस पर हमने अच्छे से उनको रखा प्रशासन के सामने और हमारे सम्मानित सदस्यों ने सभी ने उन पर सहानुभूतिपूर्वक विचार किया और सबने सर्वसम्मति से उनको पारित किया। जो उसमें त्रुटियां थी उसके शुद्धिकरण के लिए प्रशासन को उन्होंने निर्देश निर्देशित किया और अब उस पर हम बैठ करके एक दो दिन में जो भी उनमें जो ड्राफ्ट जाएगा, सम रिपोर्ट अलग चीज़ है, ड्राफ्ट अलग चीज़ है, ड्राफ्ट की वैल्यू है। तो जहाँ ड्राफ्ट में मुझे कोई खामी नजर आई मैंने उसको उसको चैलेंज किया और उसको हम शुद्धिकरण करेंगे उसका। तो इस तरह की, की रिपोर्टिंग इन सारे मामलात पर हुई है।